नमस्कार दोस्तों, Asv Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, पिछले कल भारतीय डिफेंस को लेकर एक नहीं बल्कि दो दो बड़ी अपडेट्स निकलकर सामने आ रही है, जिसमें से पहली अपडेट है AMCA के फाइटर जेट के फ्लाइट ट्रायल्स को लेकर और दूसरी अपडेट है Russia को लेकर, और ये दोनों ही अपडेट सुपर क्रिटिकल है, इसलिए इस वीडियो को लाइक करके वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। तो दोस्तों, बात करें अगर पहली अपडेट की, तो हमारा जो AMCA fighter jet है इसके प्रोग्राम डायरेक्टर जिनका नाम कृष्णा राजेंद्र है, पिछले कल भारत के एक मीडिया हाउस ने इनका इंटरव्यू लिया था और इस इंटरव्यू में उनसे ये पूछा गया था कि भारत का जो AMCA fighter jet है इसको लेकर सीसीएस यानी कि कैबिनेट कमेटी की तरफ से अप्रूवल मिल चुका है और कुछ ही वक्त में AMCA के लिए पंद्रह हजार करोड़ का फंड रिलीज कर दिया जाएगा और एचएएल और एडीए AMCA के टोटल पांच प्रोटोटाइप बनाने वाले हैं, जिसमें से पहला प्रोटोटाइप साल दो हज़ार सत्ताईस तक पूरी तरह से रेडी भी हो जाएगा। लेकिन जैसे तुर्की ने हाल ही में अपने टीएफ कान फाइटर जेट का मेडन फ्लाइट टेस्ट किया था, उस तरह से भारत के AMCA का पहला फ्लाइट टेस्ट कब होगा, क्योंकि बिना फ्लाइट टेस्ट के तो प्रोडक्शन में आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। और इसी चीज का जवाब पिछले कल कृष्ण राजेंद्र सर ने दिया है। तो दोस्तों, कृष्ण राजेंद्र सर के अकॉर्डिंग AMCA का जो पहला फ्लाइट ट्रायल है वो साल दो हज़ार अट्ठाईस के सितंबर महीने से स्टार्ट हो जाएगा, जो कि आने वाले चार से पाँच सालों तक चलेगा। और इस दौरान AMCA fighter jet में लगे सेंसर्स, उसका ऑनबोर्ड सिस्टम, उसके एवियोनिक्स, उसके इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट को रियल टाइम बैटल फील्ड के अकॉर्डिंग टेस्ट किया जाएगा। साथ ही AMCA के जो वेपन्स है उनका टेस्ट भी इसी टाइम ड्यूरेशन में होगा और ये टेस्ट लगभग साल दो हज़ार बत्तीस से तैंतीस के बीच ही खत्म हो पाएंगे और दो हज़ार तैंतीस से चौंतीस के बीच एचएएल और एडीए को AMCA के इनिशियल वेपन सेट को भी डिसाइड करना होगा और सरकार को ये बताना होगा कि AMCA fighter jet में कौन-कौन से वेपन्स इंस्टॉल किए जाएंगे। और इस सब के बाद एचएएल और एडीए AMCA के प्रोडक्शन क्लियरेंस के लिए अप्लाई करेगी और तब जाकर एंड में कहीं दो हज़ार चौंतीस से दो हज़ार पैंतीस के आसपास AMCA की सीरियस प्रोडक्शन का काम शुरू हो पाएगा। यानी कि आने वाले दस से ग्यारह सालों तक भारत को AMCA fighter jet मिलने की ज़्यादा उम्मीद नहीं है और शायद तब तक चाइना और पाकिस्तान की सिचुएशन को बैलेंस आउट करने के लिए भारत किसी और देश के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट भी खरीद सकता है। तो दोस्तों, बात करें अगर दूसरी अपडेट की, तो पिछले कल Russia की तरफ से Indian Navy के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज निकलकर सामने आई है। दरअसल हुआ क्या है कि साल दो हज़ार बीस में भारत ने Russia के साथ चार फ्रिगेट का एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, जिसके तहत Russia आईएनएस Tusheel और आईएनएस तमाला नाम की दो फ्रिगेट का निर्माण Russia में ही करने वाला था, जबकि बाकी के दो फ्रिगेट टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के जरिए भारत में बनाए जाने थे। और इस डील के मुताबिक अगस्त दो हज़ार बाईस तक Russia को ये दोनों फ्रिगेट भारत को हैंडओवर करने थे, लेकिन पहले कोविड की वजह से प्रोडक्शन में देरी हो गई और उसके बाद Russia यूक्रेन युद्ध शुरू हो गया, जिस वजह से Russia समय से भारत की इन फ्रिगेट पर काम नहीं कर पाया और ऊपर से सैंक्शंस की वजह से Russia की डिफेंस इंडस्ट्री लगभग बर्बाद होने की कगार पर आ चुकी है, लेकिन बावजूद इसके Russia ने भारत की नीड को ध्यान में रखते हुए इन frigate को जैसे तैसे करके पूरा करने का फैसला किया। और अब खबर निकल कर आ रही है कि Russia ने भारत के Tusheel frigate का टेस्ट सक्सेसफुली कंडक्ट कर लिया है, यानी कि Indian Navy अपने जिस advanced stealth frigate का बेसब्री से इंतजार कर रही थी, पिछले कल Russia ने उस frigate का secret trial conduct कर लिया है, जिसका एक वीडियो भी Russia ने जारी किया है, जिसमें ये दिखाया गया है कि कैसे Tusheel frigate ballistic navy base से समुद्र में उतर रहा है। और कई एक्सपर्ट्स तो ये भी दावा कर रहे हैं कि ये ट्रायल Indian Navy की पावर को और भी ज्यादा इंक्रीज करने में मदद करेगा। यानी कि अब ये तय हो गया है कि यूक्रेन युद्ध का भारत और Russia की दोस्ती पर कोई असर नहीं पड़ा है और ना ही आगे पड़ेगा, क्योंकि Russia भारत की जरूरत को पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकता है। वैसे इन दोनों अपडेट्स के बारे में आपका क्या मानना है comment करके जरूर बताना, और जाने से पहले Asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।